आपको पता है मसूर की दाल में भी विटामिन सी पाया जाता है। किसी ने मेरे पूछा, दी विटामिन सी मसूर दाल में भी होता है? तो मैंने कहा एक बार चेकआउट कर लो, विटामिन सी मसूर दाल में भी होता है। इसीलिए वो हमारी स्किन के लिए बहुत बढ़िया काम करती है, हमारी स्किन के ऊपर बहुत बढ़िया ग्लो देती है। आपको मेरी स्किन के ऊपर कुछ दिख रहा है? मेरी स्किन के ऊपर बिल्कुल मेकअप नहीं है। जैसा कि मैं मेरे वीडियोस में हर वीडियो में दिखाती हूँ, मैं कोई मेकअप नहीं लगाती हूँ जी, देख लो आप, बिल्कुल नहीं है। बस क्या कमाल है, यही डी आई वाइज है। तो आज की जो रेमेडी होने वाली है वो होने वाली है anti aging से भरपूर। आप मेरे हाथ में ये बाउल देख रहे होंगे, इसमें है चावल जो कि है पका हुआ कुक्ड राइस है, जो कि आज दोपहर को ही पका है और मैंने अपने लिए अपनी रेमेडी के लिए अलग से निकाल के रख लिया है। मैं आप लोगों को भी यही बोलूँगी कि जब जब चावल बनता है आप ज़रूर उसमें से अपने लिए दो चम्मच निकाल के रखिए, क्योंकि ये भरपूर होता है anti aging से। ये आपकी स्किन को टाइटन ब्राइटन करने के साथ में आपकी स्किन के ऊपर ग्लास शाइन देने का काम करता है। इतनी सारी रिक्वेस्ट आई थी कि कोई anti aging के लिए कुछ बताइए या स्किन ब्राइटनिंग के लिए कुछ बताइए, लेकिन सिंपल होना चाहिए। और क्योंकि मेरी रेमेडीज़ होती हैं एकदम सिंपल वाली, जो कि किचन के बने हुए सामान से होती हैं, तो इसलिए इनका कोई साइड इफेक्ट होता नहीं है। तो लोग ज़्यादातर यही मांगते हैं कि प्लीज़ कुछ ऐसी रेमेडी बताइए जो हमारी स्किन को इंस्टेंट ग्लो देने का काम करे, वाइटनिंग ब्राइटन करने का काम करे। तो लो जी मैं लेके आ गई हूँ फिर तो एक ऐसी रेसिपी रेमेडी जो आपकी स्किन के ऊपर anti aging से भरपूर वाले इफेक्ट देने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी। हेलो दोस्तों, मैं हूं रेखा सिंह और आपका स्वागत करती हूं मेरे चैनल rekha singh life पर फिर से एक बार। I hope आप लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूं और फिर से हाजिर हूं एक बहुत ही बढ़िया धमाकेदार रेसिपी लेके आपकी स्किन के लिए, जो आपकी स्किन को बहुत बढ़िया से नरिशमेंट प्रोवाइड करेगी, टाइटनिंग करेगी आपकी स्किन के ऊपर। बहुत ज़्यादा अगर मेलेनिन की प्रॉब्लम हो रही है या आपकी स्किन के ऊपर दाग धब्बे बहुत ज़्यादा लग रहे हैं या फिर एजिंग के इफेक्ट ज़्यादा आ रहे हैं, इन सब के ऊपर ये काम करने वाली है। एक छोटी सी बात यहाँ पे बोलना चाहूँगी, एक्चुअली काफ़ी दिन से कोई है जो मुझे बार बार मेरे वीडियोस में आके बोलते हैं कि इन इन रेमेडीज़ का कुछ नहीं होता है, कोई फ़ायदा नहीं होता है, बेकार में बनाती हैं, कोई नहीं लगाता है। तो भाई अगर ऐसा होता, सब्सक्राइबर जो मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर हैं इनका प्यार मिलता और ना ही मैं अपनी रेमेडीज़ को बना बना के अपने चेहरे के ऊपर लगा लगा के आपको दिखाती, क्योंकि इनका रिजल्ट अच्छा आता है। मैं देखती हूँ मेरे ऊपर बहुत अच्छा आ रहा है और जिनके रिव्यूज़ मुझे आ रहे होते हैं, उनके मैसेजेस आते हैं, मुझे अच्छा लगता है कि आप लोग उनको यूज़ कर रहे हैं। तो अगर एक आधा जन उसमें से ये भी बोलता है कि कोई फ़ायदा नहीं होता है, तो प्लीज़ आप एक बार ट्राई तो करो। मैं बस इतना कहूँगी, एक बार ट्राई करिए, अगर नहीं आए आपको रिज़ल्ट तो आप बोलिएगा। देखिए रिज़ल्ट ज़रूर आता है, जितने भी डी आई वाइज होते हैं इनके रिज़ल्ट ज़रूर मिलते हैं। हो सकता है कभी जल्दी आ जाएं, कभी कम लेट से आएँ, लेकिन इनके रिज़ल्ट ज़रूर आते हैं। क्योंकि डी आई वाइज ऐसे होती हैं जो कि हम लोग खाने वाली चीज़ों से करते हैं, तो इनका रिज़ल्ट हमें कई बार क्विक भी दिखता है। तो इसीलिए पहले करिए फिर बोलिए, बस मैं इतना ही कहना चाहूँगी। आगे बढ़ते हैं आज की रेमेडी की तरफ। हमें क्या करना है, हमें इस चावल को, इस पके हुए चावल को कुक कर लेना है।
सॉरी कुक तो ऑलरेडी है, इसको हमें ग्राइंड कर लेना है, ठीक है। तो ये चावल ज़्यादा है, लेकिन आप एक टाइम का फेशियल कर रहे हैं तो दो चम्मच बहुत रहता है। तो इसका दो चम्मच मैं पीस के लाती हूँ, लेकिन इसके साथ में इसमें एक चीज़ और हमें पीसनी है, वो है बीट रूट। देखिए बीट रूट में पाए जाते हैं ऐसे एंटीऑक्सीडेंट जो कि हमारी स्किन को नेचुरली वाइटन करने का काम करते हैं। उसमें पाया जाता है विटामिन सी, और विटामिन सी के गुण होते हैं आपकी स्किन के ऊपर जितने भी डार्क स्पॉट्स होते हैं, मैल होती है, पॉल्यूशन की वजह से आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल लगने लग गई है, उसके ऊपर विटामिन सी बहुत अच्छा काम करता है। विटामिन सी क्या होता है, अगर आप डायरेक्ट फॉर्म में लगाते हैं, मतलब नींबू को कई लोग लगाते हैं जैसे, तो अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपकी स्किन के ऊपर उसका बैड इफेक्ट आएगा, आपकी स्किन के ऊपर आपको ईचिंग होने लगेगा, रेडनेस आ जाएगी, पिंपल मतलब दाने दाने आ जाएंगे, पिंपल नहीं दाने दाने से हो जाएंगे और आपको ईचिंग होगा बहुत ज़्यादा। तो डायरेक्ट फॉर्म में नींबू कभी नहीं लगाना चाहिए अपने चेहरे के ऊपर, उसको किसी ना किसी चीज़ के साथ में डाइल्यूट करना चाहिए, लेकिन एक से दो ड्रॉप ही होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन क्योंकि हमें विटामिन सी डालना है तो हम उसकी जगह पे सब्स्टिट्यूट देखते हैं। सब्स्टिट्यूट किस में किस में होता है, ऑरेंज के जूस में होता है, अपने आलू के जूस में होता है, बीट रूट में होता है, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें कि विटामिन सी पाया जाता है। आपको पता है मसूर की दाल में भी विटामिन सी पाया जाता है। किसी ने मेरे पूछा दी विटामिन सी मसूर दाल में भी होता है, तो मैंने कहा एक बार चेकआउट कर लो, विटामिन सी मसूर दाल में भी होता है, इसीलिए वो हमारी स्किन के लिए बहुत बढ़िया काम करती है, हमारी स्किन के ऊपर बहुत बढ़िया ग्लो देती है। आपको मेरी स्किन के ऊपर कुछ दिख रहा है? मेरी स्किन के ऊपर बिल्कुल मेकअप नहीं है, जैसा कि मैं मेरे वीडियोस में हर वीडियो में दिखाती हूँ, मैं कोई मेकअप नहीं लगाती हूँ जी, देख लो आप, बिल्कुल नहीं है। बस क्या कमाल है, यही डी आई वाई है। तो स्टार्ट करते हैं। इसमें से दो चम्मच को पहले हम पीस के लेके आते हैं, साथ में हम उसमें एक टुकड़ा बीट रूट का भी डालेंगे, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ों को मिक्स करके मैं ग्राइंड करके लेके आती हूँ। तो ये आ गया है हमारा ग्राइंड करके, ये देख रहे हैं आप चावल और बीट रूट कितना सुंदर कलर आया है, see how beautiful it is. ये इतना बढ़िया वाला आपकी स्किन के ऊपर रिजल्ट देने वाला है। इसको कोरियन वुमेन्स होती हैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हैं चावल के पानी को, पके हुए चावल को, चावल के आटे को, मतलब बहुत सारे यूजेस हैं चावल के। अगर आप अपनी स्किन पे लगाते हैं, अगर आप अपने बालों पे लगाते हैं, बहुत बढ़िया वाला रिजल्ट देता है। ये आपकी स्किन को टाइटन करता है, ब्राइटन करता है, आपकी स्किन को एकदम ग्लास शाइन देने का काम करता है। तो अब ये क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा अभी भी लग रहा है तो हम ले लेते हैं आज के सिर्फ फेशियल के लिए हमें चाहिए तो हम ले लेंगे सिर्फ एक चम्मच। मैं सिर्फ एक चम्मच लेती हूँ। अगर आपको इसको अपने हाथ पैर पे भी लगाना है तो आप इसको थोड़ा सा ज़्यादा बना सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा पहले कम कर लेती हूँ। तो इतना मैंने ले लिया है, एक चम्मच है ये।
ये देखिए, अब इसमें हमने क्या डालना है, सिर्फ 2 से 3 चीज़ें हैं, बहुत बढ़िया वाला रिजल्ट देगा आपके चेहरे को। तो सबसे पहली चीज़ इसमें जाने वाली है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन के ऊपर हाइलुरोनिक एसिड का काम करेगी, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगी। तो ये हम डालने वाले हैं, ग्लिसरीन हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा, थोड़ा सा इन द सेंस, मैं आपको दिखाती हूँ, हमें चाहिए ये सिर्फ 2 से 3 ड्रॉप्स, दैट्स इट, ज़्यादा नहीं चाहिए, सिर्फ 2 से 3 ड्रॉप चाहिए, वो हमने ले ली। अब जो इसके बाद चीज़ डलने वाली है वो है जी विटामिन ई का कैप्सूल। ये वाला जो कैप्सूल होता है आप देख रहे हैं, सॉरी, ये तो ये आपको डालना है, ठीक है, एक आपको डालना है। अगर आपके पास विटामिन ई का कैप्सूल नहीं है तो आप इसमें ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं, ठीक है। अगर ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप आलमंड ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन ये तीनों चीज़ों को आपको कितना डालना है इस क्वांटिटी के ऊपर आपको ध्यान देना होगा। हमें सिर्फ 3 से 4 ड्रॉप्स ही इसमें चाहिए। आज के सिर्फ एक टाइम के फेशियल के लिए मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। आप एक हफ्ते का बैच बना रहे हैं तो आप इसमें 2 कैप्सूल ऐड कर सकते हैं, मतलब कि आधा चम्मच ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं। अगर आप सिर्फ आज के फेशियल के लिए कर रहे हैं तो आप एक कैप्सूल इसमें डालिए, काफ़ी रहता है। मेरे पास मेरे ये विटामिन ई के कैप्सूल्स हैं जो ब्यूटी वाले हैं, ये आपको ब्यूटी सेंटर पे बहुत इजीली मिल जाता है। बहुत लोग पूछते हैं कि दी विटामिन ई के कैप्सूल कहाँ से मिलेंगे, तो ये आप किसी भी ब्यूटी शॉप जहाँ पे कॉस्मेटिक का शॉप होता है वहाँ से जाके बोलिए मुझे फेस के लिए विटामिन ई का कैप्सूल चाहिए, वो ये आपको दे देंगे। अगर आपको बालों के लिए चाहिए तो आप बालों का बोल के लीजिएगा कि मुझे बालों वाला चाहिए, ठीक है। तो मैं कट कर लेती हूँ, ये पूरा एक कैप्सूल इसमें डलेगा। अब ये दो चीज़ें हो गई इसमें जो कि बहुत बढ़िया वाला काम करने वाली हैं। अब इसके साथ में अब इसमें क्या डलने वाला है, हम इसमें डालेंगे हनी। किसी भी ब्रांड का हो, कोई भी हो, मैं पतंजलि का यूज़ करती हूँ तो मैं यही डालूंगी। 1 चम्मच तक आपको इसमें हनी डालना है। अब लास्ट जो इंग्रेडिएंट इसमें जाने वाला है वो है जी हैंग Curd, मतलब कि दही, ठीक है, ये डाल दिया। अब हमें इसको मिक्स करना है। ये एक ऐसी क्रीम हमारी स्किन के लिए तैयार हुई है जिसमें कि भरपूर मात्रा में लैक्टिक एसिड है, विटामिन ई है, विटामिन ए है, A to Z folic acid है। इसके साथ में इसमें कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में आ गया क्योंकि हमने इसमें डाला है दही, और दही में पाया जाता है कैल्शियम जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये आज की हमारी क्रीम तैयार है। कोई भी फेशियल या face pack लगाने से पहले अपने फेस को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। बिना इसको बिना क्लीन किए आप अपनी स्किन के ऊपर कुछ भी लगाएंगे उसका पूरा बेनिफिट आपको नहीं मिलने वाला है। तो मैं क्लीन कर लेती हूँ कॉटन एंड रोज़ वाटर की हेल्प से, ठीक है। ये हो गया।
अब हम लगाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। इसको लगाना बहुत इजी है। मैं हाथ की हेल्प से लगाऊंगी। आप अगर कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप ब्रश से भी लगा सकते हैं। मैं कंफर्टेबल हाथ के साथ होती हूँ तो मैं हाथ से लगाऊंगी।
जैसे भी मैं लगा रही हूँ इस तरीके से ही अगर आप लगाते हैं और उसके बाद में आप फेशियल के जो स्टेप्स हैं उनको फॉलो करते हैं तो इसका बहुत बढ़िया वाला रिज़ल्ट आपको मिलेगा। आप पार्लर में जाके दो दो हज़ार के जो फेशियल्स करा के आते हैं उनका रिज़ल्ट भी आपको 2 से 3 दिन तक ही मिलता होगा। उसके बाद में वापस आपको अपनी स्किन बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा लगता होगा कि पैसा वेस्ट हो गया। लेकिन अगर आप डी आई वाइज करते हैं और उनको आप प्रॉपरली फॉलो करते हैं, रेगुलरली करते हैं, तो इनके रिज़ल्ट आपको परमानेंट तक मिलते हैं, हमेशा मिलते रहेंगे। जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ, सारे स्टेप आपको अपवर्ड करने हैं, ऊपर की डायरेक्शन में करने हैं। आपको अपना जो, अ, चिन एरिया है यहाँ पर ज़रूर करना है क्योंकि स्किन यहीं से ज़्यादातर सैगिंग होती है। और जितने भी स्टेप्स हैं सारे ऊपर की तरफ हो रहे हैं। तीन-तीन बार आपको हर स्टेप को फॉलो करना है। नोज़ और लिप्स के पास में आपको ज़्यादा ध्यान देना है ब्लैकनेस के लिए।
अब इसके ऊपर हमें इसकी एक मोटी लेयर लगानी है, ठीक है, क्योंकि इसके बाद अब ये as a face pack use में आने वाला है और ये हमारी स्किन को अब जो बढ़िया से टाइट करेगा वो आप खुद फील करेंगे जब ये सूखेगा तो। तो इसको अब आपको लगा के रखना है कम से कम 80% तक ड्राई होने के लिए, ठीक है। पूरा ड्राई मत करिएगा, मैं बार-बार रिपीट रिपीट बोलती हूँ, किसी भी face pack को, फेशियल को पूरा ड्राई नहीं करते हैं।
नाउ आफ्टर 15 मिनट्स, मतलब 15 मिनट तक, अ, ये मैंने रखा, उसके बाद ये 80% तक ड्राई हुआ था, पूरी तरह से ड्राई नहीं किया है। उसके बाद में आपको इसको गीले कपड़े से पोंछना है, सूखे कपड़े से नहीं पोंछना है, उससे आपकी स्किन खींचेगी तो इसका उल्टा रिजल्ट मिलेगा। तो इसको आपको पोंछना है गीले कपड़े की हेल्प से, और नहीं तो आप जाके डायरेक्ट अपना फेस वॉश करके आइए और जो रिज़ल्ट है वो आपको सुपर वाला दिखेगा। अपनी स्किन के ऊपर और ज़्यादा आपको इसका बेनिफिट मिलने वाला है। रेगुलर करना है और उसके बाद में आपको कोई भी मॉइस्चराइज़र क्रीम लगानी है। इन दोनों में से कोई भी आप क्रीम बना के रखिए, सुपर वाला रिजल्ट देती है। सो मच वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए, पूरा देखने के लिए। वीडियो में कुछ भी अगर पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक और शेयर दे के ज़रूर जाइएगा। Thank you.